हेलो फ्रेंड्स, जो हमने jkssb की प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर डिस्कस कर रहे हैं, आज हम उसमें science पोर्शन जो एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे हुए हैं उसको डिस्कस करेंगे। Science देखा जाए तो BLW के सिलेबस में नहीं है, लेकिन जो हमारा एसआई का एग्ज़ाम आने वाला है अभी, जो अभी टेंटेटिव डेट ऐसे अब बोला हुआ है कि एलजी ने अक्टूबर में एग्ज़ाम कंडक्ट हो जाएगा, और उसके बाद एसआई फाइनेंस का और भी जो अदर एग्ज़ाम है jkssb में, उसके लिए ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ठीक है, तो चलो हम देखते हैं इसमें किस हिसाब के क्वेश्चन आए हुए हैं, स्टार्ट करते हैं। जैसे इसमें एक क्वेश्चन है, the complete breakdown of pyruvate to give carbon dioxide, water and energy in a cell take place in. ठीक, जो ये पायरू, पायरुवेट है, ठीक है, पायरुवेट ये जब कंप्लीट ब्रेकडाउन हो जाता है, कंप्लीट ब्रेकडाउन हो जाता है और क्या रिलीज़ करता है, कार्बन डाइऑक्साइड को, वाटर को, एनर्जी को। क्वेश्चन का मतलब ये है कि ये कहाँ पे कंप्लीट ब्रेकडाउन होता है, ठीक है, ये कहाँ पे कंप्लीट ब्रेकडाउन होता है, तो ये कहाँ होता है, माइटोकॉन्ड्रिया में। ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया में। उससे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि ये है क्या चीज़। ठीक है, ये है क्या चीज़। आपने ग्लूकोज का नाम सुना होगा, ठीक है, नाम क्या सुना है, सभी खाते हैं ग्लूकोज, है ना। ग्लूकोज एक क्या है, कार्बोहाइड्रेट्स है। ठीक है, ग्लूकोज एक क्या है, कार्बोहाइड्रेट्स है। कार्बोहाइड्रेट्स मीन्स कि एक न्यूट्रिएंट्स है। ठीक है, न्यूट्रिएंट्स है। न्यूट्रिएंट्स में देखा जाए क्या क्या आता है, carbohydrate, proteins, vitamins, minerals, water and roughage. ठीक है, तो जो कार्बोहाइड्रेट्स होता है वो हमें क्या देता है, एनर्जी देता है। ठीक है, जो कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं वो हमें एनर्जी देते हैं। पोटैटो, राइस, इससे हमें क्या मिलती है, कार्बोहाइड्रेट्स। और इसी के टाइप से जैसे सुक्रोज, फ्रक्टोज, ग्लूकोज। ठीक है, इसी की टाइप है ग्लूकोज। ठीक है, इसी की टाइप है ग्लूकोज। कार्बोहाइड्रेट हमें क्या देता है, एनर्जी देता है, और ग्लूकोज भी हमें क्या देगा, फिर एनर्जी देगा। ठीक, ग्लूकोज की, ग्लूकोज का क्या फार्मूला है, C six H twelve O six. ऐसे पूछ सकते हैं क्वेश्चन में कि ग्लूकोज का क्या फार्मूला है, सी सिक्स, ठीक है, C six H twelve O six, मतलब सिक्स कार्बन, हाइड्रोजन ट्वेल्व और ऑक्सीजन सिक्स। ठीक है, ये है आपका ग्लूकोज। किसकी टाइप है ये, कार्बोहाइड्रेट। जब ये ब्रेकडाउन होता है, ठीक है, जब इसकी ब्रेकडाउन होती है ग्लूकोज की, तो क्या बनता है, ग्लाइकोलिसिस। ठीक है, ग्लाइकोलिसिस, इसका मतलब ही ये है, ग्लाइको मतलब ग्लूकोज, लिसिस मतलब ब्रेकडाउन। ठीक है, जब ये ब्रेकडाउन हुआ तो इसमें तीन कार्बन रह गए, बाकी कार्बन किसके फॉर्म में, कार्बन डाइऑक्साइड फॉर्म में बाहर निकल गए। और इस ग्लाइकोलिसिस का जो एंड प्रोडक्ट होता है, जो एंड प्रोडक्ट होता है उसको हम बोलते हैं पायरुवेट। ठीक है, पायरुवेट। ठीक है, जो ग्लाइकोलिसिस का, ठीक है, ग्लाइकोलिसिस का जो एंड प्रोडक्ट होता है उसको हम बोलते हैं पायरुवेट। ठीक, मतलब ये एक किसकी टाइप्स है? ये भी ग्लूकोज की ही टाइप्स है। और ठीक है, अगर देखा जाए तो ये जो ग्लूकोज है किसमें ब्रेक डाउन होकर कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर को रिलीज़ करता है, किसमें ब्रेक डाउन होता है, कौन सा प्रोसेस होता है वो? एरोबिक रिस्पायरेशन, एरोबिक रिस्पायरेशन, ठीक है, एरोबिक रिस्पायरेशन। क्या मतलब है एरोबिक और एनएरोबिक? ठीक है, दो रिस्पायरेशन होती है। एरोबिक होती है जिसमें हम जो ग्लूकोज होता है वो विद ऑक्सीजन की हेल्प से ब्रेक डाउन होता है। जब ऑक्सीजन की हेल्प से ब्रेक डाउन होगा तो क्या निकलेगा? कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकलेगी, पानी बाहर निकलेगा, एनर्जी बाहर निकलेगी। ठीक है, जैसे हम कार्बन डाइऑक्साइड, हम भी, हमारे में भी कौन सी रिस्पायरेशन होती है? एरोबिक। एरोबिक में ऑक्सीजन इन्वॉल्व होता है। ठीक है, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन इन्वॉल्व होता है और वो ग्लूकोज को, खाने को, एनर्जी को तोड़ता है। ठीक है, एनर्जी को तोड़ता है किसकी फॉर्म में? पायरुवेट की फॉर्म में। ठीक है, पायरुवेट को तोड़ता है। ठीक है, पायरुवेट को तोड़ता है और कार्बन डाइऑक्साइड निकालता है, पानी निकालता है, एनर्जी निकालता है। कौन सा प्रोसेस होता है ये? एरोबिक रिस्पायरेशन। और जो एनएरोबिक रिस्पायरेशन होता है वो बैक्टीरिया में होता है और किसकी हेल्प से होता है वो? कार्बन डाइऑक्साइड की हेल्प से, जैसे अल्कोहल बनता है। ठीक, अब क्वेश्चन में ये पूछा था कि ये जो सारा प्रोसेस होता है, कंप्लीट ब्रेकडाउन होता है ग्लूकोज का, तो किस में होता है? माइटोकॉन्ड्रिया में। ये प्रोसेस कहाँ होता है सारा? माइटोकॉन्ड्रिया में। ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया में। माइटोकॉन्ड्रिया आपको पता होगा ये सेल ऑर्गेनेली है, इसको हम power house of the cell भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Power house of the cell, power house of the cell, most most important. Mitochondria, power house of the cell किसको बोलते हैं? माइटोकॉन्ड्रिया। क्यों बोलते हैं? क्योंकि जितनी भी एनर्जी होती है, ठीक है, जितनी भी एनर्जी हमारी बॉडी में यूज़ की, यूज़ करते हैं हम केमिकली एक्टिविटी के लिए, तो वो कहाँ से मिलती है हमें? माइटोकॉन्ड्रिया से, माइटोकॉन्ड्रिया से मिलती है। किसकी फॉर्म में मिलती है? एटीपी मॉलिक्यूल की फॉर्म में। एटीपी क्या होता है? एडिनोसाइन ट्राईफॉस्फेट, ठीक है, एडिनोसाइन ट्राईफॉस्फेट, ठीक है, तीन फॉस्फेट, ठीक है। और ये एटीपी क्या होता है? एटीपी को हम बोलते हैं एनर्जी करेंसी, एनर्जी करेंसी। इसकी फॉर्म में एनर्जी रिलीज करता है कौन? माइटोकॉन्ड्रिया। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट। देखो यहाँ से कितने क्वेश्चन निकल रहे हैं आपके कि जो पायरुवेट होता है वो कंप्लीट ब्रेकडाउन किस में होता है? माइटोकॉन्ड्रिया में। कौन सा प्रोसेस होता है? एरोबिक प्रोसेस। एरोबिक प्रोसेस में ऑक्सीजन की हेल्प से जो होता है ग्लूकोज ब्रेकडाउन होता है। किसकी फॉर्म में ब्रेकडाउन होता है? पायरुवेट की। पायरुवेट ग्लाइकोलिसिस का एंड प्रोडक्ट है। ग्लाइकोलिसिस में तीन कार्बन होते हैं, ठीक है, बाकी वाले कार्बन डाइऑक्साइड और पानी और एनर्जी की फॉर्म में निकल जाते हैं। और ये सारा ब्रेकडाउन किस किस में होता है? माइटोकॉन्ड्रिया में, ठीक है। Mitochondria power house of the cell किसको बोलते हैं? माइटोकॉन्ड्रिया को बोलते हैं, ठीक है। इसमें एटीपी, एटीपी मॉलिक्यूल होता है जिसको हम एनर्जी करेंसी बोलते हैं। एटीपी फुल फॉर्म क्या है? एडिनोसाइन ट्राई फॉस्फेट, ठीक है, एडिनोसाइन ट्राई फॉस्फेट, ठीक है। अब इसमें नेक्स्ट देखते हैं हमने क्या क्या दिया हुआ है। जैसे इन्होंने दिया हुआ है हमें साइटोप्लाज्म, ठीक है। इसमें हमें नेक्स्ट क्या दिया हुआ है? साइटोप्लाज्म। साइटोप्लाज्म आपने प्लांट सेल, एनिमल सेल पढ़ा होगा, ठीक है। आपको पता है कि जो प्लांट सेल होता है उसमें सेल वॉल होती है, लेकिन एनिमल सेल में सेल वॉल नहीं होती है, सिर्फ प्लाज्मा मेम्ब्रेन या सेल मेम्ब्रेन। प्लाज्मा मेम्ब्रेन को ही हम सेल मेम्ब्रेन बोलते हैं। इसमें सेल वॉल भी होती है प्लांट सेल में और प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी, सेल मेम्ब्रेन भी होती है। और एनिमल सेल में क्या होता है? सेल मेम्ब्रेन, ठीक है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है। और उसके अंदर जो फ्लूइड वाला स्ट्रक्चर होता है, ये फ्लूइड वाला स्ट्रक्चर होता है जो अंदर, इसको हम बोलते हैं साइटोप्लाज्म, ठीक है। इसी के अंदर ऑर्गेनलिस होती है, न्यूक्लियस होता है, ठीक है। इसको हम क्या बोलते हैं? साइटोप्लाज्म, ठीक, साइटोप्लाज्म, ठीक है। उसके बाद इधर एक और ऑप्शन दिया है गोल्गी अपरेटस, इसको डिस्कवर किया था कैमिलो ने, कैमिलो ने, ठीक है। इसका काम क्या है? ये भी एक सेल ऑर्गेनलिस है। माइटोकॉन्ड्रिया भी क्या है? सेल ऑर्गेनलिस। और गोल्गी अपरेटस भी क्या है? एक सेल ऑर्गेनलिस है। इसका काम है स्टोरेज करना, ठीक है, जो हम खाना खाते हैं, जो हमारे प्रोसेस होते हैं उसको स्टोर करना, मॉडिफाई करना, पैकेजिंग करना। और इसका मोस्ट इंपॉर्टेंट फंक्शन है कि जब लाइसोसोम बन रहा होता है उसकी फॉर्मेशन में भी ये हेल्प करता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये बहुत बार पूछा हुआ है कि लाइसोसोम की हेल्प, अ, बनने में हेल्प कौन करता है? गोल्गी अपरेटस। लाइसोसोम भी सेल ऑर्गेनली है और इसको हम सुसाइड बैग ऑफ सेल भी बोलते हैं। Suicide bag of cell, suicide bag of cell किसको बोलते हैं? लाइसोसोम, क्योंकि जो भी वेस्ट डिस्पोजल होता है, जैसे डस्टबिन होता है, उसको, अ, लाइसोसोम बोलेंगे हम, ठीक है। डस्टबिन की एग्जांपल है, जैसे डस्टबिन होता है एज ए लाइसोसोम, क्योंकि सारा जो वेस्ट प्रोडक्ट होता है वो इसी में स्टोर, स्टोर हो जाता है, ठीक है, उसको हम लाइसोसोम बोलते हैं। अब सुसाइड बैग ऑफ सेल क्यों बोलते हैं? क्योंकि कहीं इंजरी होती है, जैसे बोलते हैं ना अचानक से उसका एक्सीडेंट हो गया तो उसकी डेथ हो गई, मतलब कि जब इंजरी होती है तो उसका वो लाइसोसोम भी फट जाता है और जो बेस्ट प्रोडक्ट होते हैं वो एंजाइम खुद ही डाइजेस्ट कर लेते हैं। तो जो बेस्ट प्रोडक्ट होते हैं वो कितने जहरीले होते हैं ना, तो खुद ही डाइजेस्ट कर लेते हैं, तो इसको हम सुसाइड बैग ऑफ सेल, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। Suicide bag of cell lysosome को बोलते हैं, power house of cell mitochondria को बोलते हैं, ठीक है। ये दोनों क्या हैं? सेल ऑर्गेनलिस हैं, सेल ऑर्गेनलिस हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in an ecosystem zooplankton is an example of. Zooplankton, zooplankton is an example of. Ecosystem में जो जू प्लैंकटन आता है वो किसकी एग्जाम्पल है? जू प्लैंकटन आपको पता है ये एनिमल को बोलते हैं जू, ठीक है, जो पानी में रहते हैं एनिमल उनको बोलते हैं। और जो एनिमल होगा उसको हम क्या बोलते हैं? हिट्रोट्रॉप्स। हिट्रोट्रॉप्स, हिट्रोट्रॉप्स का मतलब होता है कि जो दूसरों पे डिपेंड हो, जैसे हम ह्यूमन, ह्यूमन कौन होते हैं? हिट्रोट्रॉप्स, ठीक है। दो टाइप्स होती हैं, autotrophic nutrition, heterotrophic nutrition. Autotrophic का मतलब होता है सेल्फ नरिशमेंट, खुद, खुद अपना खाना बनाना, जैसे प्लांट्स, जैसे कौन होते हैं? प्लांट्स, ठीक है। अब खुद कैसे बनाते हैं, ये थोड़ी ना मार्केट में जाएँगे, है ना। आपने कोई प्लांट को देखा है कि मार्केट में जा रहे हैं, वहाँ से ला रहे हैं, या फिर, अ, ठीक है, तो ये खाना कैसे बनाते हैं प्लांट्स अपना? बाय फोटोसिंथेसिस प्रोसेस। ठीक है, फोटोसिंथेसिस प्रोसेस कौन सा प्रोसेस होता है? फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस की हेल्प से प्लांट अपना खाना बनाते हैं। ठीक, फोटो का मतलब होता है लाइट, लाइट की हेल्प से अपना खाना बनाते हैं। लाइट चाहिए होती है, कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए होती है, पानी चाहिए होता है इनको, ठीक है, पानी चाहिए होता है इनको। ठीक, अब हम लोग क्या लेते हैं? ऑक्सीजन लेते हैं, लेकिन प्लांट्स क्या लेते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, लेकिन नाइट के टाइम में ये ऑक्सीजन लेते हैं। ठीक है, तो इसी की हेल्प से ये क्या बनाते हैं? अपना खाना बनाते हैं। ठीक, इसी की हेल्प से ये अपना खाना बनाते हैं। जो अपना खाना खुद बनाए उसको हम ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन बोलते हैं। ठीक है, उसको हम क्या बोलते हैं? ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन। इसकी एग्जांपल आ गई प्लांट्स। ठीक है, इसकी एग्जांपल आ गई प्लांट्स। प्लांट्स क्या होते हैं? प्रोड्यूसर होते हैं। प्रोड्यूसर मतलब जो पैदा करते हैं, ठीक है, जो देते हैं, ठीक है, वो कौन होते हैं? प्लांट्स होते हैं। ठीक है, वो क्या कौन होते हैं? प्लांट्स होते हैं। ऑटोट्रॉफिक कौन होते हैं? प्लांट्स होते हैं, जो अपना खाना खुद बनाते हैं। और हेटरोट्रॉफिक कौन होते हैं? जो दूसरों पर डिपेंड रहते हैं। हम लोग, हम लोग क्या करते हैं? प्लांट्स के ऊपर डिपेंड रहते हैं ना। हमारे हाथों पे थोड़ी ना बड़े बड़े प्लांट निकलते हैं। देखा है किसी के हाथ में बड़े बड़े प्लांट्स निकलते हैं? इधर से ही वो राइस ले लेंगे, गेहूँ ले लेंगे, इससे आटा चावल बना के खाना बना देंगे। ठीक है, हम क्या होते हैं? हम प्लांट्स पे डिपेंड होते हैं। ठीक है, तो एनिमल्स भी क्या है? हिट्रोट्रॉफिक। ठीक है, हिट्रोट्रॉफिक। अब हिट्रोट्रॉफिक की कुछ टाइप्स होती हैं। हिट्रोट्रॉफिक को हम क्या बोलते हैं? कंज्यूमर। अगर आपको कंज्यूमर आए नेक्स्ट टाइम तो उसको भी क्या बोलना है? हिट्रोट्रॉफ से ही है। इसकी टाइप्स है जैसे प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी। ठीक है, प्राइमरी में क्या आएगा? हार्बीवोरस। हार्बीवोरस कौन होते हैं? जो सिर्फ घास खाते हैं। सेकेंडरी में कार्निवोरस। कार्निवोरस कौन होते हैं? जो सिर्फ मीट ही खाते हैं। ऑमनीवोरस जो दोनों खाते हैं। ठीक है, और इसमें एक आता है डिकम्पोजर। डिकम्पोजर बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी, जो डिकम्पोज कर देता है। ठीक है, जो सॉइल की फर्टिलिटी को इंक्रीज करता है। इसमें सेप्रोट्रॉप्स होते हैं। सेप्रोट्रॉप्स वो होते हैं जो डेड और डिके एनिमल्स को खाते हैं, डेड और डिके चीज़ें खाते हैं, जो गले सड़े पत्ते शत्ते कीड़े शेड़े खाते हैं। ठीक है, वो बैक्टीरिया को हम बोलते हैं सेप्रोट्रॉप्स। ठीक है, उन बैक्टीरिया को बोलते हैं सेप्रोट्रॉप्स। हमने इतनी राम कथा पढ़ ली, लेकिन हमने इकोसिस्टम बताया नहीं कि ये क्या चीज़ है, है ना। ये सारा कुछ किस में होता है? इकोसिस्टम में होता है। इकोसिस्टम, इकोसिस्टम से ऐसा थोड़ा लग रहा है कि इको शायद इन्वायरमेंट के रिलेटेड है, है ना। इको ऐसा लग रहा है कि इन्वायरमेंट के रिलेटेड कोई सिस्टम है। हाँ, आप इंटेलिजेंट हो, आप समझ रहे हो उस क्वेश्चन को। ठीक है, इको क्या होता है? इको होता है कि इन्वायरमेंट, इन्वायरमेंट में जैसे बायोटिक कंपोनेंट चाहे ए बायोटिक कंपोनेंट। एक और क्वेश्चन निकल गया इससे, देखो एक से एक और क्वेश्चन, एक से एक और क्वेश्चन निकल रहे हैं। बायोटिक कंपोनेंट होते हैं जो लिविंग थिंग्स, जो लिविंग थिंग्स होती हैं वो बायोटिक होती है, ए बायोटिक होती है जो नॉन लिविंग। लिविंग थिंग्स में जैसे प्लांट्स, एनिमल्स, कीड़े मकोड़े सारे वो क्या आ गए बायोटिक। ए बायोटिक्स होता है हवा, पानी, ठीक। ये दोनों जब एक दूसरे के ऊपर डिपेंड होके रहते हैं, जैसे हम लोग हैं, हम हवा पे भी डिपेंड है, पानी पे भी डिपेंड है, ठीक है। जब दोनों इंटरेक्ट करके रहते हैं एक दूसरे के साथ, उस सिस्टम को हम बोलते हैं इकोसिस्टम, जिसमें लिविंग भी नॉन लिविंग भी एक दूसरे पे डिपेंड। जैसे हम लोग पानी पे भी डिपेंड है, हवा पे भी डिपेंड है, ठीक है, उस सिस्टम को हम बोलते हैं इकोसिस्टम। इसको फर्स्ट टाइम किसने दिया था? फर्स्ट टाइम किसने दिया था? A G Tansley. A G Tansley, most important. A G Tansley ने दिया था फर्स्ट टाइम कंसेप्ट इकोसिस्टम का। कब दिया था? 1935, नाइनटीन, 1935 में दिया था। कौन कौन से कंपोनेंट आते हैं इसमें? बायोटिक और एबायोटिक। बायोटिक होता लिविंग, एबायोटिक होता नॉन लिविंग, ठीक है। फिर इसी में आते हैं आगे, जैसे इसकी कुछ टाइप्स भी है, forest ecosystem, grassland, desert ecosystem, फिर आगे प्रोड्यूसर्स, ये सब कुछ फिर आगे इकोसिस्टम में ही आएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है, what is the atomicity of oxygen molecule. Oxygen molecule में कितने एटम्स होते हैं? ऑक्सीजन मॉलिक्यूल में कितने एटम्स होंगे? कितने होंगे? ऑक्सीजन का क्या फार्मूला है? ओ टू, दो ऑक्साइड को मिला के बन गया हमारा ऑक्सीजन। तो कितने एटम है इसमें? टू। इसका एटॉमिक नंबर क्या है? एट, ठीक है। इसका एटॉमिक नंबर क्या है? आठ, ठीक है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the number of a wave crest passing through a point a unit time is called. ठीक है, कि number of a wave crest passing through a unit time, एक यूनिट टाइम में जब नंबर ऑफ ए वेव जो पास होती हैं, ठीक है, नंबर ऑफ ए वेव जो रिपीटिंग टाइम में पास होती रहती है, रिपीटिंग टाइम में पास होती रहती है, उसको हम क्या बोलते हैं? उसको क्या बोलेंगे हम? फ्रिक्वेंसी, फ्रिक्वेंसी बोलेंगे हम, फ्रिक्वेंसी, ठीक है। फ्रिक्वेंसी, जैसे गाने भी लगते हैं ना, तो आप डीजे के पास खड़े होंगे तो ड्र ऐसे वाइब्रेशन की आवाज़ आ रही होती है, तो वो वेव निकल रही होती है, तो वो वेव निकल रही होती है और ड्र ऐसे आवाज़ आती है जो वाइब्रेशन होने की, उसको फ्रिक्वेंसी बोलते हैं, फ्रिक्वेंसी, ठीक है। इसको हम बताते हैं डायग्राम के साथ। ये हमारी वेव, ठीक है। अब बोल रहे हैं क्रस्ट, ये ऊपर वाला पार्ट जो है वो है क्रस्ट, और जो ये नीचे वाला पार्ट है, ये नीचे वाला, इसको हम बोलते हैं ट्रफ, ठीक है। ऊपर वाला पार्ट क्रस्ट, नीचे वाला पार्ट ट्रफ, ठीक। और जहाँ से लेके यहाँ तक, क्रस्ट से लेके ट्रफ तक जो लेंथ होती है, इसको हम बोलते हैं वेवलेंथ। इसको क्या बोलते हैं? वेवलेंथ। इसको हम बोलते हैं वेवलेंथ। और इसी के बीच में, ठीक है, इसके बीच में क्रस्ट से लेके ट्रफ तक जितनी वो वाइब्रेशन निकलती है, जितनी पार्टिकल वाइब्रेट होते हैं, जितने पार्टिकल वाइब्रेट होते हैं, number of a wavelength repeated per second, एक सेकेंड में, ठीक है, जितने पार्टिकल्स निकल रहे हैं, ऐसे वाइब्रेट हो रहे हैं, उसी वाइब्रेशन को जो रिपीटिंग यूनिट होता है, उसी वाइब्रेशन को जो रिपीटिंग यूनिट होता है, उसको हम बोलते हैं फ्रीक्वेंसी, ठीक है। उसको हम क्या बोलते हैं? फ्रीक्वेंसी। आई होप आपको समझ आ गया होगा फ्रीक्वेंसी। और फ्रीक्वेंसी को हम किस में मेजर करते हैं, किस में मेजर करते हैं हम इसको? हर्ट्ज, हर्ट्ज में, ठीक है, हर्ट्ज में मेजर करते हैं इसको हम, ठीक है, इसको किसमें मेजर करते हैं, हर्ट्ज में। और एक और कंसेप्ट है इधर बोला हुआ है एम्पलीट्यूड। हमने क्रस्ट ट्रफ बनाया, इसकी जो वर्टिकल हाइट्स होती है ना, ये हाइट, एम्पलीट्यूड मीन्स की हाइट भी बोल सकते हैं, ग्रेटर डिस्टेंस, ठीक है, वेव का जो ग्रेटेस्ट डिस्टेंस, ये पूरी क्या है, ये वेव है, ठीक है, ये वेव है, ऊपर क्रस्ट नीचे ट्रफ, और ये जो हाइट है, ठीक है, ये हाइट है जो वेव लेंथ का, ऐसे पूछ सकते हैं कि ग्रेटर डिस्टेंस वेव का, ग्रेटेस्ट डिस्टेंस वेव का, किसकी वेव, साउंड की वेव का, ठीक है, जैसे मैं बोल रही हूँ अभी तो मेरे भी पार्टिकल निकल रहे हैं, ऐसे हाथ रखना इधर गोइटर के ऊपर, ऐसे वाइब्रेशन हो रही होगी, ठीक है, एक सेकंड में कितनी रिपीटिंग यूनिट वो वाइब्रेटर हो रहा है, उसको फ्रीक्वेंसी बोलते हैं। लेकिन जो पार्टिकल आगे आगे चल रहे हैं, ठीक है, उसमें जो डिस्टेंस होता है वेव का, उसको हम बोलते हैं एम्पलीट्यूड। वर्टिकल डिस्टेंस, ठीक, कौन सा डिस्टेंस, वर्टिकल डिस्टेंस, ठीक है, वर्टिकल डिस्टेंस ये वाला, I hope आपको समझ आ गया होगा, ये वाला, ये क्रस्ट है, ये ट्रफ है, ठीक है, इसके ये वाला डिस्टेंस, ये वाला डिस्टेंस, इसको हम बोलेंगे amplitude, greater distance wave, greater distance wave vertically, ठीक है, उसको हम बोलते हैं एम्पलीट्यूड। अब आपने इंटें-, इंटेंसिटी सुना होगा फिजिक्स में वर्ड, इंटेंसिटी का मतलब होता है कि पावर, कि एक यूनिट एरिया में, सपोज ये एरिया है, है ना, ये बाहर वाला पैरीमीटर होता है, आप सभी को पता होगा, और बीच वाला एरिया होता है, इस एरिया में कितनी पावर ट्रांसफ़र हो रही है, एक यूनिट एरिया में कितनी पावर ट्रांसफ़र हो रही है, ठीक है, उसको हम बोलते हैं इंटेंसिटी। इंटेंसिटी मतलब स्ट्रेंथ, है ना, किसी चीज़ की स्ट्रेंथ। पावर क्या होता है, rate of doing work, rate of doing work मतलब काम करने का कितना रेट है इसका, कितने रेट है, उसको हम पावर बोलते हैं। पावर को हम किस में मेज़र करते हैं, पावर को हम मेज़र करते हैं वॉट में। ऐसा यूनिट क्या है इसका, वॉट, ठीक है, वॉट. तो ऐसे इंटेंसिटी का क्या होगा, ऐसा यूनिट, इंटेंसिटी का क्या यूनिट होगा, मैंने बोला कि इतने एरिया में कितनी पावर यूज़ हुई है, इतने एरिया में कितनी पावर यूज़ हुई है, ठीक है, power transfer per unit area, ठीक है, इतने एरिया में कितनी पावर ट्रांसफ़र हुई है, तो एरिया भी आ गया, पावर भी आ गया, ठीक है। एरिया का आपको पता है मीटर स्क्वायर होता है और पावर का वॉट होता है, तो watt metre square, watt metre square क्या हो गया इसका, एसआई यूनिट, किसका, इंटेंसिटी का। इंटेंसिटी ऐसे General वर्ड में स्ट्रेंथ बोलते हैं, ठीक है, इंटेंसिटी को General वर्ड में हम स्ट्रेंथ बोलते हैं, स्ट्रेंथ, ताकत, कितनी ताकत है, ठीक है, कितनी पावर ट्रांसफ़र कर रहा है तो इस चीज़ में, जैसे हम बोलते हैं ना कितनी पावर ट्रांसफ़र की है तूने इसमें, तेरी कितनी इंटेंसिटी है, कितनी स्ट्रेंथ है तेरी, ठीक है, उसको हम बोलेंगे इंटेंसिटी। अब आगे नेक्स्ट वेवलेंथ, वेवलेंथ आपको बताया, ये वेव है, ठीक है, ये क्रस्ट, ये ट्रफ, इन दोनों का जो डिस्टेंस होता है, इन दोनों का जो डिस्टेंस होता है उसको हम बोलते हैं वेवलेंथ। नाम से ही पता चल रहा है कि वेव की लेंथ, और इसको हम किस में मेज़र करेंगे, मीटर में, ठीक है, इसको हम किस में मेज़र करेंगे, मीटर में, इसको किस में मेज़र करेंगे, मीटर में, मीटर में, ठीक। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following example of inexhaustible natural resource.
इनएग्जॉस्टिबल नेचुरल रिसोर्स की एग्जाम्पल बतानी है। नेचुरल रिसोर्स क्या होता है? जो गॉड गिफ्टेड होता है, कुदरत ने दिया होता है। रिसोर्स जो जिसको हम बार बार यूज़ करें वो ख़त्म नहीं होता। इनएग्जॉस्टेबल मतलब जो ख़त्म ही नहीं होता। जैसे एयर, सन, ये ख़त्म होते हैं, जितना भी यूज़ करो आप, है ना, सन की लाइट जितनी भी यूज़ करो कभी ख़त्म नहीं होती। ये हो गए इनएग्जॉस्टेबल जो कभी ख़त्म नहीं होते। और एग्जॉस्टेबल होते हैं जो ख़त्म हो जाए, जो लिमिटेड होते हैं, जैसे नेचुरल गैस, मिनरल, कोल, ठीक है, natural gas, mineral, coal. Coal क्या है आपको पता है? कोल फॉसिल फ्यूल है, ठीक है। कोल क्या है आपको पता है? फॉसिल फ्यूल है, ठीक है। फॉसिल फ्यूल कैसे बनते हैं? जो प्लांट और एनिमल बेचारे दब दब जाते हैं, उसके बाद उसमें कोई ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड कुछ भी नहीं मिलती, तो कार्बन डाइऑक्साइड कार्बोनाइजेशन होती है, तो उससे क्या बनता है? कोयला बन जाता है। उसी को हम फॉसिल फ्यूल बोलते हैं, कोल पेट्रोलियम को, ठीक है, ब्लैक गोल्ड। अब आता है the amount of electric charge flow per second is called. Amount of electric charge flow per second मतलब जो चार्ज पर सेकेंड में फ्लो करता है उसको हम क्या बोलते हैं? चार्ज। ये एक General टर्म है, आपके घर में भी यूज़ होता है करंट। आप सभी बोलते हैं ना करंट पड़ गई आज, होती क्या चीज़ है, कौन सी बला का नाम है ये, क्या होती है, पता होना चाहिए ना, ऐसे बेसिक भी नॉलेज होना चाहिए। ये क्या है? चार्ज है, जो चार्ज फ्लो करता है। अब ये चार्ज क्या है, ठीक है, अब ये चार्ज क्या चीज़ है? चार्ज आपने केमिस्ट्री अगर थोड़ी पढ़ी होगी तो एक एटम्स होते हैं, ठीक है, क्या होते हैं? मैटर्स होता है। मैटर क्या होता है? कोई भी चीज़ उस पे जगह कवर करे और उसका मास हो, कोई भी चीज़, ठीक है, पेन हो, पेंसिल हो, इंसान, कोई भी चीज़ जगह कवर करे और वो किससे बनी होती है? एटम से। जैसे सेल, ह्यूमन बीइंग बना होता है ना सेल से, लिविंग ऑर्गेनिज्म सेल से बना होता है, ऐसे मैटर किससे बना होता है? एटम से। और उस एटम के अंदर होते हैं चार्ज, ठीक है, उस एटम के अंदर होते हैं चार्ज, चार्ज, ठीक है, चार्ज होते हैं कौन कौन से? इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, ठीक। इलेक्ट्रॉन पे नेगेटिव चार्ज, प्रोटॉन पे पॉजिटिव चार्ज, न्यूट्रॉन पे न्यूट्रल, कोई चार्ज नहीं, ठीक। चार्ज आपको समझ लग गया होगा। और यही चार्ज, ठीक है, कौन सा चार्ज? इलेक्ट्रॉन। कौन सा चार्ज? इलेक्ट्रॉन, जिस पे नेगेटिव चार्ज होता है। जब वो फ्लो करता है, जब वो वायर पे फ्लो करता है तो तब निकलती है हमारी करंट, इलेक्ट्रिक करंट, ठीक है। जो करंट पड़ती है ना, अब आप समझ आना, ठीक। कोई भी मैटर होता है किससे बना होता है? एटम से बना होता है। मैटर क्या होता है कि कोई भी जगह, कोई भी चीज़ स्पेस कवर करे, ठीक है, वो किससे बनी होती है? एटम से बनी होती है। एटम से बनी होती है। एटम, एटम किससे बने होता है? चार्ज से। चार्ज जैसे इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन। कौन से चार्ज से करंट फ्लो करता है? इलेक्ट्रॉन, जिस पे नेगेटिव चार्ज होता है, ठीक है। ऐसे पूछ सकते हैं कि इलेक्ट्रॉन पे कौन सा चार्ज होता है? नेगेटिव चार्ज। जब वो फ्लो करता है तो हमारी बनती है करंट।
क्या बनती है हमारी? करंट बनती है। करंट को हम किसमें मेजर करते हैं? एम मीटर में, ठीक। करंट को हम किसमें मेजर करते हैं? एम एम मीटर में, ठीक है। उसके बाद नीचे आया हुआ है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। पोटेंशियल आपको पता है कि कितनी पोटेंशियल है तेरे में, कितनी ताकत है तेरे में, कितना काम कर सकता है तू, बिजली ने कितना काम किया है, कितना अमाउंट ऑफ वर्क डन किया हुआ है। आपको कभी नहीं ये वर्ड पूछे भूलेंगे, एक बार ध्यान से सुन लेना ये लेक्चर, आपको ये जो फिजिक्स के छोटे छोटे कंसेप्ट हैं ये नहीं भूलेंगे, ठीक है। इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, इलेक्ट्रिक मतलब बिजली और पोटेंशियल मतलब कि कितना अमाउंट ऑफ वर्क, पोटेंशियल होती है ना कितनी क्षमता है, कितनी स्ट्रेंथ है, कितना काम कर सकता है, कितना अमाउंट ऑफ वर्क डन किया है तूने, ठीक है, कितना अमाउंट ऑफ वर्क डन किया है, कितना अमाउंट ऑफ वर्क डन किया इस बिजली ने, ये वाली लाइट ने, ठीक है। आज इतनी टाइम में लाइट थी तो इसने कितना काम किया, कितना अमाउंट ऑफ वर्क डन किया, उसको हम बोलते हैं इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। उसको हम क्या बोलते हैं? बिजली की पोटेंशियल, बिजली का पोटेंशियल, बिजली ने इतना वर्क डन किया, इतना अमाउंट ऑफ वर्क डन किया, उसको हम क्या बोलेंगे? इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, ठीक है। उसके बाद आती है रेजिस्टिविटी। रेजिस्टिविटी, रेजिस्टिविटी एक होता है रेजिस्टेंस। रेजिस्टेंस होता है कि करंट को रेजिस्ट करना, रोकना, ज़्यादा नहीं फ्लो करना देना, बस बस ज़्यादा नहीं फ्लो अब, ठीक है। कोई भी चीज़ ज़्यादा हो जाए तो बारी हो जाती है, ऐसे ही करंट को बोलना बस अब ज़्यादा नहीं फ्लो कर, ट्रांसफ़र उठ जाएगा, ट्रांसफार्मर उठ जाएगा, ठीक है। जो उसको रोक लगा रहा है उसको हम बोलेंगे रेजिस्टेंस। उसको क्या बोलेंगे? रेजिस्टेंस। लेकिन जो वो कौन से मटेरियल से बना हुआ है, कितनी लेंथ है उसकी, कितना एरिया है उसका, कौन सा मटेरियल यूज़ किया उसने, ठीक है, कौन सा मटेरियल यूज़ किया उसने, उसको हम बोलते हैं रेजिस्टिविटी। रेजिस्टिविटी, रेजिस्टेंस समझ आ गया होगा आपको, करंट को रोक देना, बस ज़्यादा फ्लो करेगा ट्रांसफार्म उठ जाएगा, ठीक है, करंट को रोकना। और रेजिस्टेंस का क्या यूनिट होता है? ओम। और उस रेजिस्टेंस में हमने कौन सा मटेरियल यूज़ किया है, कौन सी कितनी लेंथ है उसकी, कितना एरिया है, ठीक है, कौन सा मटेरियल यूज़ किया है, उसकी प्रॉपर्टी को कौन बताता है? रेजिस्टिविटी, ठीक है। रेजिस्टेंस में हमने कौन सा मटेरियल यूज़ किया है उसकी प्रॉपर्टी को कौन बताता है? रेजिस्टिविटी, ठीक है, रेजिस्टिविटी, ठीक है, ठीक है ना, समझ आ गई होगी आपको। आप बहुत अच्छे बच्चे हो, आपको जल्दी समझ आ जाता है। नहीं आएगा तो कमेंट में लिख देना, मैं एक्सप्लेन करवा दूंगी अच्छे से। The chemical symbol A G denote which of the following. अब सिंबल पूछा हुआ है, केमिकल सिंबल किसका है, ठीक है, केमिकल सिंबल ए जी किसका होता है? ए जी ओ जी गाना भी है ना, ए जी होता है सिल्वर का, सिल्वर का, चांदी का। आयरन का एफ ई, ठीक है, आयरन का एफ ई। गोल्ड का, गोल्ड सोना, इसका ए यू, ए यू आजकल सोने को देख के तो यू यू ही होता है, कहाँ लेना होता है ना।
आजकल चांदी को सभी ए जी बना रहे हैं अपना, सोने को यू यू करके बेच रहे हैं। और अर्गान का ए आर। अर्गान आपको पता होगा कि ये नोबल गैसेस है। कौन कौन सी नोबल गैसेस है हमारी? हीलियम, नियॉन, अर्गॉन, एक्सॉन। अब नोबल गैसेस कौन सी होती है? जो बहुत एटमॉस्फेयर में बहुत कम एग्जिस्ट करती हैं, जो एटमॉस्फेयर में बहुत कम एग्जिस्ट करती हैं उनको हम क्या बोलते हैं? Noble gases. आयरन का सिंबल एफ ई, गोल्ड का सिंबल ए यू, आर्गन का सिंबल ए आर, ठीक है। आपको समझ आ गया होगा इतना। यहाँ पे क्वेश्चन था कौन सा इंस्ट्रूमेंट प्रेशर को मेज़र करता है, ठीक है, प्रेशर को मेज़र करता है। तो आपको पता है प्रेशर को मेज़र करने वाला बैरोमीटर, बैरोमीटर, बैरो, बैरो, जो माता के दरबार, वैष्णो दरबार के ऊपर बैरो वाला नहीं, दूसरा जो प्रेशर को नापता है, ठीक है, जो आपके प्रेशर को हैंडल करता है, उसको हम बोलते हैं बैरोमीटर। एनीमोमीटर जो ह्यूमिडिटी को, ह्यूमिडिटी नमी को नापता है। एमीटर जो करंट को नापता है, करंट जो अभी बढ़ा हमने, करंट लगती है, बड़ी ज़ोर से लगती है, कौन मापेगा उसको? एमीटर। थर्मोमीटर, थर्मोमीटर तो कोरोना में सभी को पता ही चल गया होगा, कोरोना ने तो सबका थर्मोमीटर निकाल दिया है ना, टेम्परेचर को नापता है जो, ठीक है। <clears throat> उसके बाद आता है next question, which of the following device use to measure the electromotive force of the cell. Electromotive force को कौन सा डिवाइस मेजर करता है? ये जो डिवाइस है, मेजरमेंट है, यूनिट्स है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सब लर्न कर लेना, ठीक है, रट्टा मार देना, रट्टा ऐसे। इसको करता है पोटेंशियोमीटर। अब आती है वोल्ट मीटर। वोल्ट क्या होती है? बी, वोल्ट लगी, वोल्टेज है ना, ये करता है पोटेंशियल डिफरेंस को, पोटेंशियल डिफरेंस को, ठीक है, पोटेंशियल डिफरेंस को मेजर कौन करता है? वोल्ट मीटर। गल्वेनोमीटर, अगर स्मॉल करंट को मेजर करना होगा तो गल्वेनोमीटर यूज़ करेंगे, अगर लार्ज करंट को मेजर करना होगा तो एम मीटर, ठीक है, स्मॉल करंट को मेजर करना है तो गल्वेनोमीटर, लार्ज करंट को मेजर करना होगा तो एम मीटर, ठीक है, ठीक है ना। वोल्ट मीटर पोटेंशियल डिफरेंस को, गल्वेनोमीटर स्मॉल करंट को मेजर करना होगा, लार्ज करंट को मेजर करना होगा एम मीटर, एम मीटर सीरीज में होता है, ठीक है, सीरीज में होता है, सेम करंट पास करेगा। और वोल्ट मीटर पैरेलल में होता है, पैरेलल में कनेक्ट होता है ये, ठीक है, पैरेलल में कनेक्ट होता है ये, ठीक है। अब आता है which of the following organ is known as a food pipe in human body. Food pipe of human body को हम क्या बोलते हैं? ऑर्गन आपको पता है, सबसे पहले सेल, फिर जब वो ग्रुप में आते हैं टिश्यू, टिश्यू ग्रुप में आते हैं तो हमारे बनते हैं ऑर्गन, लीवर, लंग्स, ये जो ऑर्गन होते हैं। फूड पाइप का दूसरा नाम क्या है? ओसोफेगस, ओसोफेगस, ठीक है, ओसोफेगस। अब ट्रैकिया आता है, ट्रैकिया विंड पाइप को, जो कॉकरोच में, बैक्टीरिया में जो ट्रैकिया होता है ना, वो विंड पाइप होती है, विंड पाइप, ठीक है। ऐसे जैसे हमारे गले में एक फूड पाइप होती है, एक विंड पाइप होती है, ठीक। फिर उसके बाद आता है स्टोमच, जो हमारा पेट होता है, ठीक है। स्टोमच में एक एसिड होता है, कौन सा एसिड होता है? H C L, hydrochloric acid. Hydrochloric acid क्यों होता है, क्या करता है ये? बैक्टीरिया को मारने में हेल्प करता है, ठीक है, बैक्टीरिया को मारने में हेल्प करता है, किल द बैक्टीरिया. कौन सा एसिड है? Hydrochloric acid. कहाँ पे होता है? हमारे पेट में होता है, ठीक। फिर उसमें एक होता है गाल ब्लैडर, ये हमारा लीवर है ना, लीवर के इधर होता है ये गाल ब्लैडर, ठीक है। यहाँ पे बाइल जूस, ठीक है, आपने सुना होगा जो लीवर होता है वो लार्जेस्ट आर्गन है, ठीक है, ह्यूमन बॉडी का लार्जेस्ट आर्गन कौन है? लीवर। और उसके साथ ही गाल ब्लैडर होता है और वो बाइल जूस को स्टोर करके रखता है। और सिक्रीट कौन करता है? लीवर, जो फैट को डाइजेस्ट करने में हेल्प करता है, जो फैट को डाइजेस्ट करने में हेल्प करता है, ठीक है। और स्टोमच में भी एक ग्लैंड होता है, गैस्ट्रिक ग्लैंड, ठीक है, गैस्ट्रिक ग्लैंड क्या रिलीज करता है ये? गैस्ट्रिक जूस, पेप्सिन हार्मोन, ठीक। The rate of change of velocity with respect to time is called, ठीक है, जो वेलोसिटी टाइम के साथ चेंज होती है उसको हम क्या बोलते हैं? एक्सेलेरेशन। एक्सेलेरेशन गाड़ी में भी होता है स्पीड बढ़ाने के लिए, लेकिन जो चेंज होती है वेलोसिटी, जैसे final velocity to initial velocity upon time, जैसे आप यहाँ से गए जीवल, ठीक है, जैसे मैं यहाँ से गई कहाँ, जीवल गई, ठीक है, जीवल, तो यहाँ पे कितनी वेलोसिटी लगी। अब वेलोसिटी क्या होती है? जो डिस्टेंस विद मतलब हमने यहाँ से हम जीवल गए तो हमने डिस्प्लेसमेंट नोट की विद डायरेक्शन कि कौन सी डायरेक्शन में जा रहे हैं, नॉर्थ साउथ ईस्ट, और साथ में टाइम, ठीक, वो होती है वेलोसिटी। और जहाँ से हम गए जीवल, ठीक, तो फाइनल वेलोसिटी कितनी आई हमारी वहाँ पहुँचने की, और इनिशियल वेलोसिटी कितनी ही, उन दोनों को माइनस करेंगे, फिर टाइम के साथ डिवाइड कर देंगे कितना टाइम लगा, उसको हम बोलते हैं एक्सेलेरेशन। एक्सेलेरेशन का यूनिट होता है मीटर पर सेकेंड, ठीक है, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। उसके बाद है मोमेंटम। मोमेंटम क्या होता है? न्यूटन का सेकेंड लॉ याद होगा आपको, न्यूटन का सेकेंड लॉ, ठीक है। फोर्स किसके बराबर होती है, किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है? मोमेंटम के। मोमेंटम किसके बराबर होता है? मास इनटू एक्सेलेरेशन। और स्पीड, स्पीड आप सभी को पता है स्पीड क्या होती है, ठीक। स्पीड का मतलब है कि रफ्तार, हम यहाँ से भागे तो कितनी स्पीड है, कितनी स्पीड है, कोई भी बोल देगा तेरी बड़ी स्पीड है, तेरी बड़ी स्पीड, ऐसे कैसे बोल दोगे? साइंटिफिक टर्म से बताओ, है ना, ऐसे क्यों बोल रहे हो, साइंटिफिक टर्म से बताओ ना। वो बोलेगा सुनो जी, मैं यहाँ से गया अपने स्कूल, ठीक है, साइंटिफिक टर्म से वो बड़े रफ्तार से एक्सप्लेन करके बना बताएगा कि मैं यहाँ से गया स्कूल, स्कूल में गया, मेरे स्कूल का डिस्टेंस है वन किलोमीटर और मैंने ये आधे घंटे में कवर कर दिया। जब वो इन दोनों को डिवाइड करके हमें दिखाएगा तो हमें बोलेगा कि सुन लो जी, ये मेरी इतनी स्पीड है, ठीक है, मैं अब आपको पूरे साइंटिफिक तरीके से एक्सप्लेन कर रहा हूँ, आप शायद अब सेटिस्फाई हो गए होंगे।
क्या होती है स्पीड? कि हम डिस्टेंस भी देखें कि हमने इतना जगह, इतनी जगह कवर की है तो इसका इतना डिस्टेंस है और कितने टाइम में हमने कवर की, ठीक है। जब उन दोनों को हम डिवाइड करेंगे तो हमारी स्पीड निकल जाएगी, ठीक है। क्या फॉर्मूला होता है? डिस्टेंस अपॉन टाइम, और ऐसा यूनिट क्या होगा? मीटर पर सेकेंड। डिस्टेंस को हम मीटर में ही मेजर कर सकते हैं, किलोमीटर में मेजर करते हैं, टाइम को हम सेकंड में, आवर में, मिनट्स में, ठीक है। तो इससे हमारी मीटर पर सेकेंड बोलो, किलोमीटर पर आवर बोलो, ठीक। और फोर्स आपको पता ही है, पुश और पुल, किसी चीज़ को धक्का देना, खींचना, धक्का देना, खींचना। आजकल आपने धक्का देना किसी को बोला मैंने तेरे को फोर्स लगाई है, मैंने आज स्कूल में पढ़ा तो मैंने फोर्स लगाई है, लड़ाई नहीं करनी, ऐसे थोड़ा सा प्रैक्टिकली बता देना उसको, ये होती है फोर्स। जब खींचोगे बोलोगे ये भी क्या है, फोर्स। और इसको हम किस में मेजर करते हैं? न्यूटन, न्यूटन में, ठीक है। इसको हम किसमें मेजर करते हैं? न्यूटन में, ठीक है, ठीक है ना। अब क्वेश्चन है विटामिन पे। आप jkssb का question paper देख लेना, कोई भी question paper देखना, वहाँ पे विटामिन का एक क्वेश्चन पूछे, चाहे Science हो चाहे ना हो, General नॉलेज में पूछा हो, ऐसे पूछा हो, विटामिन का क्वेश्चन पूछा हुआ है। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको ट्रिक से लर्न करो या रट्टा मार के करो, पर इसको लर्न करके ही जाना अगर एग्जाम में जाओगे, ठीक। इस क्वेश्चन में क्या पूछा हुआ है कि vitamin is also known as a biotin. ये लड़कियों की बहुत फेवरेट है, ठीक है, बायोटीन जो ब्यूटी प्रोडक्ट्स में यूज़ होती है। तो कौन सी है ये? विटामिन बी सेवन, ठीक है, विटामिन बी सेवन, ठीक है। अब उसके बाद इधर दिया हुआ है कुछ, मैं बता देती हूँ ऐसे थोड़ा, विटामिन्स क्या करती हैं, बीमारियों के खिलाफ लड़ती हैं। ये एक न्यूट्रिएंट की टाइप्स है, ठीक है, न्यूट्रिएंट की टाइप है और डिजीज़ के खिलाफ लड़ती है। कुछ दो टाइप्स की विटामिन होती है, water soluble, fat soluble, water soluble, fat soluble, ठीक है। हमने इसकी ट्रिक भी डाली हुई है, तो आप प्लेलिस्ट में जाना और वहाँ पे चेक कर लेना, ठीक। और ऐसे मैं बता देती हूँ, वाटर सॉल्युबल में बी और सी विटामिन आती है, फैट सॉल्युबल में विटामिन ए, डी, ई, के, ठीक। अब हम देखते हैं विटामिन डी जो फैट सॉल्युबल है, इसको हम बोलते हैं, इसका कॉमन नेम है कैल्सीफेरोल, कैल्सीफेरोल, ठीक। और ये कौन सी बीमारी करता है? रिकेट, हड्डियों की, ठीक है, ऐसे हड्डियों की बीमारी करता है कैल्सीफेरोल, ठीक है। कैल्सीफेरोल विटामिन डी का नाम है और रिकेट्स की बीमारी करता है। विटामिन सी, विटामिन सी को हम एस्कॉर्बिक एसिड बोलते हैं। एस्कॉर्बिक एसिड किसमें होता है? खट्टी चीज़ों में होता है, खट्टी चीज़ों में होता है जिसमें, ठीक है, जिसमें खट्टा होता है उसमें एस्कॉर्बिक एसिड, जैसे स्कर्वी, ब्लीडिंग गम्स, गम में ब्लीडिंग्स आना, ठीक है। और विटामिन ए रेटिनॉल्स, रेटिनॉल बोलते हैं इसको हम, कॉमन नेम क्या है? रेटिनॉल्स है। और जो नाइट ब्लाइंडनेस, इसकी कमी से हमें नाइट ब्लाइंडनेस हो जाता है, ठीक है, इसकी कमी से हमें नाइट ब्लाइंडनेस हो जाता है, ठीक है। अब विटामिन बी, बी के भी बहुत से टाइम है, ठीक है, B one, B two, B three, B five, B six, seven, nine, twelve, ठीक। और ठीक है, ये विटामिन्स थी हमारी जो बीमारियों के खिलाफ लड़ती हैं, ठीक। अब क्वेश्चन पूछा हुआ है कि which of the following lowest energy in electromagnetic spectrum, ठीक है, जो स्पेक्ट्रम होती है उसमें सेवन रे होती है, ठीक है, स्पेक्ट्रम में कितनी लाइट्स होती हैं? सात, सात। उसमें पूछा है कि सबसे लोएस्ट, ठीक है, सबसे लोएस्ट किसकी है? रेडियो वेव की, ठीक है, रेडियो वेव की लोएस्ट एनर्जी है। रेडियो वेव कहाँ यूज़ करते हैं हम? कम्युनिकेशन में, ठीक है, कम्युनिकेशन में कौन कौन सी रे हैं इसमें? जैसे इंफ्रारेड दी हुई है, यहाँ पे इंफ्रारेड दी हुई है जो इनविजिबल हीट होती है, ठीक है, इनविजिबल हीट होती है, और माइक्रोवेव दी हुई है, माइक्रोवेव डाटा के लिए, हीट के लिए, ठीक, और गामा रे होती है, यूवी रे होती है, एक्स रे जो स्कैनर के लिए, गामा रे, ठीक है। और सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा एनर्जी किसकी होती है? गामा रे की। सबसे ज़्यादा एनर्जी होती है गामा रे की, जो न्यूक्लियर एनर्जी होती है, ठीक है, सबसे ज़्यादा एनर्जी होती है गामा रे की। मैं आपको एक बार सीरीज़ में दिखा देती हूँ कौन सी सबसे ज़्यादा और कम से कम से कम, ठीक, गामा सबसे ज़्यादा, उससे कम एक्स रे, उससे कम यूवी रे, उसके उससे कम विजिबल रे, उससे कम इंफ्रारेड रे, उसके उससे कम माइक्रोवेव, उसके साथ उससे कम radio wave. Gamma, X ray, UV, visible, infrared और microwave, radio. Gamma, X ray, UV, UV ray, visible, infrared, microwave, radio, ठीक। सबसे ज़्यादा किसकी है? गामा रे की एनर्जी, और सबसे कम रेडियो वेव की एनर्जी। अगर सेकंड नंबर पे पूछे तो एक्स रे, थर्ड नंबर पे पूछे तो यूवी, फोर्थ नंबर पे विजिबल, इंफ्रारेड, फिफ्थ, सिक्स्थ ये और सेवन्थ ये आगे। कितनी रे होती हैं? सात रे होती हैं, ठीक है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम में, ठीक है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम में। आई होप आपको इतना समझ आ गया होगा।